तो मेरे प्यारे बच्चों, यह है circuit का एक सवाल, जहां पर P और Q के बीच में निकालना है resistance, और अगर आप नोटिस करें, तो यह बहुत classical सवाल है, mirror symmetry का, जहां पर अगर notice किया जाए, तो यह line, यह branch जो है, वो एक mirror की तरह act कर रही है between P and Q, इसका मतलब है, यह circuit और यह line आप के circuit का part नहीं है, वो सारे lines यह circuit के elements जो mirror पर पढ़ते हैं, वो एक की potential होते हैं, और उन पर current तो नहीं होता, तो obviously जो प्रश्न बन गया, वो यह बन गया, कि भाई, in 2R, 2R, 4R हो गया, यह 4R हो गया, 4R और 4R का parallel में answer आगया, 2R, 2R, यह आगया आपका, और साथ में, यह 2R भी छोटा वाला आगया, ज्यान दीजिए, अब आपको solve करना है, इन 2R, 2R को parallel में, जो कि आप जानते हैं, 2R into 2R upon 2R plus, 2R is the answer, कौन सा answer है मेरे बच्चे, answer is A, ठीक है न, all the best.